Shea butter versus cocoa butter. अब काफ़ी प्रोडक्ट्स में shea butter इस्तेमाल किया जाता है और आपने मार्केट में देखा होगा कि shea butter को बहुत प्रमोट किया जाता है कि एंटी एक्ने है, स्किन ब्राइटनिंग है और ड्राई स्किन के लिए सूटेबल है। बट आजकल नया चलन चला है cocoa butter का, और ऐसा लगता है कि दुनिया दो कैंप्स में डिवाइड हो गई है, जो एक shea butter को सपोर्ट कर रहे हैं और एक cocoa butter को सपोर्ट कर रहे हैं। तो कौन सा बटर इन दोनों में से बेटर है आपके लिए, और क्या दोनों साथ में इस्तेमाल किए जा सकते हैं? ये आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो इससे पिछली वीडियो में हमने बात करी है shea butter के बारे में, और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस लिंक पे क्लिक करिए और उसको ज़रूर देखिए ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिले डिटेल में कि shea butter क्या होता है और उसके क्या बेनिफिट्स हैं। तो स्टार्टिंग से पहले मैं पहले आप लोगों से पूछना चाहूँगा कि क्या आपने कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल किया है जिसमें shea butter हो या cocoa butter हो? तो अगर किया है तो नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें कोको फॉर cocoa butter और शिया फॉर shea butter, ताकि हमें पता लगे कि कितने हमारे व्यूअर्स इन बटर्स के बारे में जानते हैं और कितनों ने इसको इस्तेमाल किया है। तो shea butter के बारे में हमने पिछली वीडियो में बात करी थी कि shea butter अफ्रीका से आता है और कहीं और से नहीं आता है, और ये ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा है और एक्नी प्रोन स्किन के लिए भी अच्छा है। इसको काफ़ी वाइडली इस्तेमाल किया जा रहा है कॉस्मेटिक्स में, क्रीम्स में, सोप्स में, और काफ़ी इसको मान्यता मिल गई है कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में। Cocoa butter on the other hand पूरे वर्ल्ड में बनाया जाता है। कोको भी अफ्रीका में मिलता है, लेकिन इंडिया में भी उगता है, साउथ अमेरिका में भी उगता है। तो कोको सीड्स से cocoa butter बनाया जाता है मल्टीपल अलग-अलग कंट्रीज में। Cocoa butter का मेन जो इस्तेमाल हो-, होता है ट्रेडिशनली वो होता है चॉकलेट्स बनाने में। तो cocoa butter की जो स्मेल होती है वो काफ़ी चॉकलेटी होती है, उसको डिओडराइज भी अगर हम करने की कोशिश करते हैं तो चॉकलेटी स्मेल रह जाती है। तो जिस भी प्रोडक्ट में cocoa butter यूज़ होता है उसमें एक चॉकलेट का एक एसेंस आती है। Shea butter में वो चीज़ नहीं होती है क्योंकि उसकी, उसको डिओडराइज करके उसकी जो ओरिजिनल थोड़ी बैड स्मेल है उसको हटा दिया जाता है। तो ये था डिफरेंस cocoa butter और shea butter का in terms of the smell. अब क्या इनका डिफरेंस है in terms of effect on the skin, कि stretch marks के लिए, एंटी एक्ने के लिए या ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा है। अब cocoa butter में एक खास बात है, ये उसमें एक इंग्रेडिएंट होता है C M P, cocoa mass polyphenols.
पॉलीफिनॉल्स होते हैं एंटीऑक्सीडेंट्स जो हमारी स्किन की प्रीमेच्योर एजिंग या प्रीमेच्योर रिंकल फॉर्मिंग स्टॉप करते हैं। तो Cocoa Butter बहुत अच्छा प्रोडक्ट है जब एंटी एजिंग के लिए यूज़ किया जाए या किसी एंटी एजिंग क्रीम के लिए यूज़ किया जाए। तो ये है difference in the end use. Shea butter is anti acne, anti stretch mark, for dry skin, और Cocoa Butter है एंटी एजिंग और फॉर एंटी रिंकल्स। तो इन दोनों में से कौन सा बेटर है? आइडियली दोनों अपनी अपनी जगह एकदम परफेक्ट है, लेकिन जब इनको आप साथ में इस्तेमाल करें तो इनका इफेक्ट मल्टीप्लाई होता है। तो अगर आपको ड्राई स्किन है तो आपको आज नहीं तो कल प्रीमेच्योर एजिंग की प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि आपकी स्किन के अंदर नेचुरल ऑयल कम बन रहा है। तो अगर आज आप Shea Butter के साथ साथ Cocoa Butter भी इस्तेमाल करें तो आप करंट का प्रॉब्लम तो उसको सॉल्व करेंगे मॉइस्चर का, लेकिन फ्यूचर की प्रीमेच्योर एजिंग भी आप प्रिवेंट करेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है नोट करने के लिए कि जब अगर आपको ड्राई स्किन का इशू है तो Shea Butter के साथ साथ Cocoa Butter भी इस्तेमाल करें या कोई ऐसा प्रोडक्ट देखें जिसमें दोनों बटर यूज़ किए गए हों। तो ये थी आज की हमारी शॉर्ट वीडियो कि Shea Butter और Cocoa Butter में क्या डिफरेंस है और क्या बेनिफिट्स हैं इन दोनों के और इनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आपको हमारी इंफॉर्मेशन हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस इंफॉर्मेशन का फ़ायदा उठा सकें। सो थैंक यू और हमेशा याद रखें, खाना हो या लगाना, नेचुरल और ऑर्गेनिक ही लाना।